Audio Jungle.
नमस्कार। इस वक्त की सबसे बड़ी खबर बिहार के समस्तीपुर जिला से आ रही है, जहां जिले के उजियारपुर थाना क्षेत्र में विगत करीब तीन माह से बेखौफ चोरों का आतंक लगातार जारी है। उजियारपुर थाना क्षेत्र में एक भी दिन ऐसा नहीं गुजरता है जिस दिन उजियारपुर थाना क्षेत्र के किसी गांव में चोरी की घटना न घटती हो, लेकिन उजियारपुर थाना अध्यक्ष मुकेश कुमार इन सभी घटनाओं से अलग चैन की नींद सो रहे हैं। ताज़ा मामला उजियारपुर थाना अंतर्गत लखनीपुर महेशपट्टी पंचायत के वार्ड संख्या तीन की है, जहां लखनीपुर महेशपट्टी पंचायत के वार्ड संख्या तीन में 48 नंबर रेलवे फाटक के पास चंद्रशेखर साह के किराना दुकान में बीते रात अज्ञात चोरों ने चोरी की घटना को अंजाम देते हुए हजारों रुपए नकदी सहित हजारों रुपए का सामान चोरी कर लिया तथा आराम से भाग निकला। चोरी के इस घटना की जानकारी दुकानदार को उस वक्त हुई जब वे रविवार 27 अक्टूबर की अहले सुबह करीब छह बजे अपनी दुकान खोलने अपनी दुकान पर पहुंचा। पीड़ित दुकानदार ने तत्काल इसकी सूचना उजियारपुर थाने की पुलिस व डायल नंबर 112 को दिया। सूचना मिलने के बाद मौके पर पहुंची डायल नंबर 112 की टीम घटनास्थल का जायजा लेते हुए इसकी जानकारी उजियारपुर थाने की पुलिस को देते हुए तथा पीड़ित दुकानदार को उजियारपुर थाने को आवेदन देने का बोलकर वापस चली गई। वहीं घटना के संबंध में पीड़ित दुकानदार लखनीपुर महेशपट्टी वार्ड संख्या दो निवासी चंद्रशेखर साह का बताना है कि गांव के ही वार्ड संख्या तीन में 48 नंबर रेलवे फाटक के पास बीते करीब एक साल से वे किराना का दुकान चला रहे हैं। अन्य दिनों की भांति शनिवार 26 अक्टूबर की रात भी करीब 10 बजे वे अपनी दुकान बंद कर अपने घर चले गए। रविवार 27 अक्टूबर की सुबह वे अपनी दुकान खोलने पहुंचे, जहां दुकान खोलने के बाद उन्होंने देखा कि उनके दुकान के अंदर दुकान के दाहिनी तरफ एस्बेस्टस का बना हुआ दीवार कटा हुआ था। इसके बाद उन्होंने अपने दुकान के गले को देखा तो वे भी टूटा हुआ था। साथ ही उनके दुकान के कुछ रैक भी खाली पड़े हुए थे। तब उन्हें एहसास हुआ कि उनके दुकान में चोरी कर ली गई है। दुकानदार श्री शाह ने यह भी बताया कि चोरों ने इस दौरान उनके दुकान के गला से करीब एक हजार पाँच सौ रूपए नकदी तथा पंद्रह हजार का सामान चोरी कर लिया है। आपको बता दें कि विगत करीब दो से तीन माह के अंदर उजियारपुर थाना क्षेत्र के विभिन्न चौक चौराहों, गांव आदि के साथ साथ थाना परिसर से सटे दुकानों सहित करीब तीन दर्जन से अधिक चोरी की घटनाएं घटित हो चुकी है, लेकिन उजियारपुर थाना अध्यक्ष मुकेश कुमार अभी तक न तो एक भी चोरी की घटना का उद्भेदन कर पाए हैं और न ही किसी चोर को पकड़ पाए हैं और न ही उन्हें चोरी की घटना पर रोक लगाने में ही सफलता मिल पाई है, जिससे ऐसा प्रतीत हो रहा है कि उजियारपुर थाना क्षेत्र की रक्षा अब ईश्वर ही करेंगे। अभी तक के लिए बस इतना ही। नमस्कार।